Division of three digit decimal numbers by two digit number. इस वीडियो में हम थ्री डिजिट decimal नंबर्स को डिवाइड करेंगे टू डिजिट नंबर्स के साथ। मिसाल के तौर पर हमारे पास नंबर है 150.36। ये एक थ्री डिजिट नंबर है, इसमें डेसिमल से पहले तीन डिजिट्स हैं और ये डेसिमल नंबर है क्योंकि इसके अंदर डेसिमल पॉइंट है। तो जब भी हमने ये देखना हो कि किसी नंबर में कितने डिजिट्स हैं तो हम डेसिमल से पहले यानी लेफ्ट साइड वाले डिजिट्स को काउंट करते हैं। तो ये एक थ्री डिजिट decimal नंबर है। इस नंबर को हम डिवाइड करेंगे टू डिजिट नंबर के साथ। तो मिसाल के तौर पर इस नंबर को हम डिवाइड करते हैं ट्वेल्व के साथ। तो हम देखेंगे कि इन दोनों नंबर्स को डिवाइड करने से हमारे पास कौन सा नंबर आएगा। इन नंबर्स को हम स्टैंडर्ड एल्गोरिदम से डिवाइड करेंगे, यानी कि इस तरह से हम डिवीजन का निशान लगाएंगे। इसके अंदर हमने जो नंबर पहले लिखा है इसको लिखना है। इस नंबर को हम कहते हैं डिविडेंड। तो डिविडेंड है 150.36, तो इसको हम लिखेंगे यहाँ पर 150.36 और बाहर यहाँ पर हम लिखेंगे 12। 12 यहाँ पर डिवाइज़र है, यानी जो नंबर डिवाइड करता है उसे हम कहते हैं डिवाइज़र। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 12। तो अब हम इन नंबर्स को डिवाइड करना शुरू करेंगे। तो जैसा कि बाहर जो नंबर है ये टू डिजिट नंबर है, तो जब हम डिवीजन स्टार्ट करते हैं तो हम पहले टू डिजिट नंबर्स को बाहर वाले नंबर से डिवाइड करेंगे। यानी अब यहाँ पर हम वन को ट्वेल्व से डिवाइड नहीं करेंगे बल्कि फिफ्टीन को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे। तो अगर हम ट्वेल्व का टेबल यहाँ पर लिखें, twelve one ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व आता है, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर फिफ्टीन से बड़ा हो जाता है। तो हमने डिवाइड करने के लिए ट्वेल्व के टेबल में वो नंबर देखना है जो फिफ्टीन के बराबर हो या इससे छोटा हो। तो इसके लिए हम लेंगे ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन और यहाँ पर लिखेंगे ट्वेल्व इस तरह से, यानी ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व। अब हमने इन नंबर्स को माइनस करना है और यहाँ पर माइनस का निशान लगा दें और यहाँ पर एक लाइन लगा देंगे। इसके बाद हमने फिफ्टीन में से ट्वेल्व को माइनस करना है, फाइव माइनस टू थ्री आ जाएगा और वन माइनस वन ज़ीरो। तो ज़ीरो को लेफ़्ट साइड पर लिखें या ना लिखें इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अब हमने अगले स्टेप में ऊपर वाले नंबर के एक एक करके सारे डिजिट्स को नीचे लाना है, यानी पहले हम इस स्टेप में ज़ीरो को नीचे लेके आएंगे, तो थ्री के साथ ज़ीरो मिलके बन जाएगा थर्टी। तो अब हमने थर्टी को ट्वेल्व से डिवाइड करना है। तो ट्वेल्व का टेबल देखते हैं। ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ार थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट। तो हमने ट्वेल्व के टेबल में वो नंबर देखना है जो थर्टी के बराबर या इससे छोटा हो। तो इसके लिए हम लेंगे ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू और यहाँ पर नीचे लिखेंगे ट्वेंटी फोर। तो अब हमने थर्टी में से ट्वेंटी फोर को माइनस करना है। तो ज़ीरो में से फोर को माइनस करेंगे तो ज़ीरो में से फोर माइनस नहीं हो सकता। हम यहाँ थर्टी से वन टेंस को बोरो लेंगे तो यहाँ पर रह जाएगा टू और यहाँ पर आ जाएगा टेन। तो टेन माइनस फोर सिक्स आ जाएगा और टू माइनस टू ज़ीरो आ जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया सिक्स। अब अगले स्टेप में हमने थ्री को नीचे लेके आना है। जब हम डिवीजन कर रहे होते हैं तो उस वक्त हमने ये डेसिमल पॉइंट इग्नोर कर देना है, इसको हमने यहाँ पर नहीं लिखना। तो थ्री नीचे लेके आएंगे तो ये बन जाएगा सिक्सटी थ्री। अब फिर से ट्वेल्व का टेबल देखते हैं क्योंकि अब हमने सिक्सटी थ्री को ट्वेल्व से डिवाइड करना है। तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय फाइव यानी ट्वेल्व फाइव ज़र क्या होता है सिक्सटी, ट्वेल्व सिक्स आर सेवेंटी टू। तो अगर हम देखें कि सिक्सटी के बराबर या उससे छोटा नंबर कौन सा है तो हम लेंगे ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी। हम यहाँ पर लिखेंगे फाइव और यहाँ पर लिखेंगे सिक्सटी और अब सिक्सटी थ्री में से हम सिक्सटी को माइनस करेंगे तो थ्री माइनस ज़ीरो थ्री आ जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे थ्री और सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो, तो ये माइनस हो गया। अब हमने अगले स्टेप में सिक्स को नीचे लेके आना है। हम एक एक करके डिजिट्स को नीचे लाएंगे, एक से ज़्यादा डिजिट्स को हम नीचे नहीं ला सकते। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सिक्स, तो ये बन जाएगा थर्टी सिक्स। तो अब अगर हम ट्वेल्व के टेबल में देखें कि थर्टी सिक्स के बराबर या उससे छोटा कोई नंबर है तो यहाँ पर मौजूद है ट्वेल्व थ्री ज़ार थर्टी सिक्स। तो यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री और यहाँ पर लिखेंगे थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में से थर्टी सिक्स को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा ज़ीरो। तो जब हमारे पास आखिर में ज़ीरो बच जाए तो हमारी डिवीजन कंप्लीट हो जाती है। तो जब डिवीजन कंप्लीट हो जाती है तो ये जो यहाँ पर ऊपर आता है ये नंबर हमारा आंसर होता है और इसे हम कहते हैं कोशेंट। तो ये हमारा आंसर है वन टू फाइव थ्री। अब इसमें हमने डेसिमल पॉइंट लगाना है। तो अगर हम अपना जो डिविडेंड था यानी जो नंबर हमने डिवाइड किया है one hundred fifty point three six, इसमें अगर राइट साइड से देखें तो वन टू, टू डिजिट्स के बाद डेसिमल पॉइंट है। तो आंसर में भी हम राइट साइड से टू डिजिट्स के बाद डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, यानी थ्री और फाइव को छोड़ के यहाँ पर डेसिमल पॉइंट लगाएंगे। तो इसका मतलब है कि one hundred fifty point three six को ट्वेल्व से डिवाइड करें तो क्या आता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव।
फाइव थ्री। ये हमारा आंसर आ गया। तो इस तरह से हम थ्री डिजिट decimal नंबर्स को टू डिजिट नंबर्स से डिवाइड करते हैं। डेसिमल के बाद जो नंबर्स होते हैं उन्हें हम अलहदा अलहदा पढ़ते हैं। तो ये नंबर है 12.53, इसको हमने 0.53 नहीं पढ़ना, ये है 53। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अब हम एक और थ्री डिजिट decimal नंबर लेंगे 772.42। ये एक थ्री डिजिट decimal नंबर है और इस नंबर को हम डिवाइड करेंगे 22 के साथ और डिवाइड करके देखेंगे कि हमारे पास कौन सा नंबर आता है। तो यहाँ पर इसको भी हम स्टैंडर्ड एल्गोरिदम की मदद से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, इसके अंदर लिखना है 772.42 और बाहर हमने डिवाइज़र लिखना है, यानी हम यहाँ पर लिखेंगे 22। अब डिवाइड करना शुरू करेंगे तो बाहर टू डिजिट नंबर है तो अंदर भी हमने पहले टू डिजिट्स को बाहर वाले नंबर से डिवाइड करना है, यानी हम 77 को 22 से डिवाइड करेंगे। तो 22 का टेबल लिखते हैं, 22 ones are 22, 22 twos are 44, 22 threes are 66, 22 fours are 88। तो अगर हम 22 के टेबल में देखें तो यहाँ पर 77 से बराबर या उससे छोटा नंबर है 66, तो हम लिखेंगे 22 थ्रीज आर 66। अब हम इन दोनों नंबर्स को माइनस करेंगे तो 7 माइनस सिक्स वन आ गया, 7 माइनस सिक्स वन आ गया, तो ये नंबर बन गया है 11। अब 11 22 से छोटा है, ये डिवाइड नहीं हो सकता, तो अगले स्टेप में हम ये जो 2 है इसको नीचे ले आएंगे यहाँ पर, तो ये बन जाएगा 112। तो अब हमने 112 को 22 से मल्टी डिवाइड करना है, तो हम इसका टेबल आगे लिखते हैं, 22 fives are 110, 22 six are 132। तो 112 से छोटा नंबर है 110, तो हम लिखेंगे 22 फाइव्स आर 110। तो 112 में से 110 को माइनस करेंगे, 2 माइनस 0 2, 1 माइनस 1 0, 1 माइनस 1 0। तो 0 को हम लेफ्ट साइड पे लिखें या ना लिखें इससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब 2 रह गया है, तो अब हम अगले स्टेप में ये जो 4 है इसको नीचे ले आएंगे। अभी हमने डेसिमल पॉइंट नहीं लिखना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 4, तो ये बन जाएगा 24। अब 22 के टेबल में 24 से छोटा या उसके बराबर नंबर है 22, यानी 22 वन्स आर 22। अब 24 में से 22 को माइनस करें तो ये आ जाएगा फोर माइनस टू टू और टू माइनस टू ज़ीरो, तो ये रह गया टू और अब हम इस टू को नीचे ले आएंगे तो ये बन जाएगा ट्वेंटी टू। अब हम फिर से लिखेंगे ट्वेंटी टू वन ज़ार ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू में से ट्वेंटी टू को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा ज़ीरो। जब ज़ीरो आ जाए तो इसका मतलब है कि हमारी डिवीजन कंप्लीट हो गई और हमारा आंसर आया है थ्री फाइव वन वन। लेकिन अभी हमने इसमें डेसिमल पॉइंट लगाना है, तो अगर हम अपना वो नंबर देखें जिसको हमने डिवाइड किया है तो इसमें राइट साइड से देखा जाए तो दो डिजिट्स को छोड़कर डेसिमल पॉइंट है, तो आंसर में भी हम राइट साइड से दो डिजिट छोड़कर डेसिमल पॉइंट लगाएंगे। तो वन टू डेसिमल हम यहाँ पर लगाएंगे। इसका मतलब है कि seven hundred seventy two point four two को ट्वेंटी टू से डिवाइड करें तो यह आता है thirty five point one one. तो इस तरह से हम थ्री डिजिट डेसिमल नंबर्स को टू डिजिट नंबर्स के साथ डिवाइड करते हैं।